फोरा टॉक्स 10 जी यानि ये एक कीट ना सक है तो इसका इस्तिमाल जो है खेतों में अगर जिनके सांप बिच्छू या फिर जहरीले जो जीव हैं उनको भगाने के लिए हम इसको इस्तिमाल में लाते हैं यानि ये आपको इस तरीके से मिलेगा जैसे कि चाय की पत्ती होती है उसी के अनुसार ये पाउडर बेस में नहीं है तो मैं अभी काट के बताऊंगा अगर इस तरीके के लोग जिनके घर में सांप अक्सर आ जाया करते हैं या फिर बिच्छू उनके घर में यानि निकल आते हैं या फिर इस तरीके के जीव जो यानि जहरीले हैं जिनके काटन तरीखे की इसके अंदर दवा कीटना सक निकलेगी काली कलर की और इससे जातर लोग मरते भी हैं इससे मैं आपको बता दूं अगर आपने जैसे साफ घर में जिसके घुसाया है या बिल में घुस गया है इस दवा को आपने डाल दिया और उस बिल को यानि पत्थर से या फिर किसी से बन कर दिया तो दूसरे दिन वो साफ यानि चाहे कोब्रा हो चाहे दूसरा जैरीला साफ हो वहाई पर मरा उसी के अंदर मिलेगा अगर इस दवा को आपने घर के अंदर डाल लिया और उसमें यानि कोई यानि इनसान उस घर के अंदर यानि खिड़कियां बन हैं और उस जगे पर वो रहने लगे यह दवा डली हुई है यानि छिड़क दी है तो आदमी के मरने के भी चांसे सो जाएंगे दो या तीन जो लोग हैं मेरे आसपास में मरे हैं इस दवा को अगर किजी न, यानि कीट ना सब को किजी न खा लिया तो उससे बचने के चांस बिल्कुर ना के वराबर है यानि एक परसेंट चांस है क्योंकि यह दवा जो है इसके अंदर वो आतों को और जिस जगह पर ये यानि पेट के जरीए लिवर और सब चीज़ों को यानि फाड़ के रख देगा और पेसेंट की कुछ ही मिनट में उसकी मुरत क्यों यानि मौत हो जाएगी कोई डॉक्टर इसको बचा नहीं पाएगा अब आपको दिखा देता हूं किस तरीके का होगा तो मैंने यह डिबबा इसका इस्तिमाल करने के बाद नाग पर कुछ ना कुछ आपको लगा लेना है बांध लेना है और इसकी स्मेल की बात करें बहुत ही गंदी इसकी smell है यानि आपको इसका इस्मेल करने के बाद या तो करते समय मुझ पर कपड़ा रूमाल कुछ बांद लेना है और इसको छिड़काओ यानि छिड़कने के बाद आपको यानि अच्छी तरीके किसि तीन चारlı वर है दो लेना है इस दवा का जो असर है या यह दवा कैसे काम खरती आं EVAM बहुत हर दिए जैसे जिनके घर्वन कंडे आउपले अयां पर आसपास के अधियों में सांप की खाने की कोसिस ना करा है कई लोग क्या है इसको यानि सुसाइड करने के लिए खा लेते हैं और उसका मरना निश्चत है इस दवाई के जड़िए तो इसकी मार्केट रेट की बात करें तो 140 रुपे में आपको मिल जागा दूसरा मैं आपको बता दूँ एक क्वेशन और पू तो अब जितने भी लोग कमेंट करें मुझे आंसर इसका बताएं यह फूल कितने हैं धन्यवाद्ट